Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारी ये क्लास डेली आपको इस चैनल पर देखने को मिलती है। डेली आपका पेपर से पहले पेपर जैसा बिल्कुल पेपर बनाकर लाया जाता है। उस पेपर से 101% क्वेश्चंस आपके एंट्रेंस एग्जाम में मिलने वाले हैं। सारे पेपर्स की पीडीएफ भी आपको बिल्कुल फ्री, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। पीडीएफ लेने के लिए आपको क्या करना होगा वो आपको हम बता देते हैं बीच बीच में कि आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा और नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में हर तरह से वो कोशिश की जा रही है नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के लिए कि आपका सिलेक्शन श्योर हो जाए। इसके अलावा जल्द ही आपके लिए 10 मॉडल पेपर आ रहे हैं, सभी सब्जेक्ट के, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के तीनों सब्जेक्ट एक साथ मॉडल पेपर में कंसिडर करके हम ला रहे हैं। जल्द ही आपको वो खुशखबरी भी मिल जाएगी। दोस्तों, आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर लीजिए। आज हम करेंगे बायोलॉजी के एमसीक्यूज, अपना पेपर नंबर थर्ड आज अपना रहने वाला है, पेपर नंबर थर्ड अपना है। इसमें टोटल 34 एमसीक्यूज है जो आपके सिलेबस के आधार या ब्लूप्रिंट के आधारित मैंने ये पेपर बनाया है। बिल्कुल इजी क्वेश्चंस और बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चंस आपके रहने वाले हैं। एग्जाम लेवल के अकॉर्डिंग मैंने ये क्वेश्चंस बनाया है। अब बहुत सारे बोलेंगे कि ऐसे क्वेश्चन थोड़े आएंगे एग्जाम में, भाई नर्सिंग का एग्जाम है, कोई वहां पीएचडी का एग्जाम नहीं है कि आपको बहुत हार्ड क्वेश्चंस पूछे। तो ध्यान रखना, बिल्कुल इजी क्वेश्चंस आपके एंट्रेंस एग्जाम में आएंगे। और ये वही बंदे बोलेंगे जो नीट के प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो बंदे यही बोलेंगे कि ऐसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे एंट्रेंस एग्जाम में। और वही ये बंदे होते हैं जो एंट्रेंस एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आने पर उनको गलत करके आते हैं। तो ध्यान देना, गलती मत करना। लास्ट ईयर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ ये घटना हुई है, उन्होंने यही गलती की थी, वो नीट के स्टूडेंट थे, लेकिन वो जल्दबाजी के चक्कर में जो ईजी क्वेश्चन को ईजी ना समझकर उसको गलत करके आ गए। तो इस बात का आप सभी स्पेशली ध्यान रखना। जो मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड करवा रहा हूँ, कोई भी आपकी फालतू की चीज में नहीं करवा रहा। बिल्कुल डेली नई पीपीटी बनाई जाती, कहीं से कॉपी नहीं की जाती, हम खुद बुक से क्वेश्चंस बना रहे हैं, आरबीएससी बुक से। फिजिक्स के मैंने कल क्लास ली थी, अगर आपने नहीं ली वो क्लास तो उसको जाकर देख लेना, प्लेलिस्ट में सारे अपडेट कर चुका हूं। इसके अलावा फिजिक्स के लिए इंपॉर्टेंट क्लासेज का आपको पता है, 101% उन क्लासों में से आपके क्वेश्चंस आएंगे, कोई बाहर नहीं जाएगा जो थ्योरी क्लासेज हो चुकी है ऑलरेडी। आज ये बायोलॉजी की क्लासेस के बाद छह बजे विनोद सर की क्लास होगी, वो भी बायोलॉजी की रहेगी। वो उन्होंने एक सीरीज स्टार्ट की एक हजार एमसीक्यूज वाली, हिंदी मीडियम में है हालांकि उनकी, लेकिन वो सीरीज स्टार्ट की है, वो सीरीज जरूर अटेंड करना, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपके लिए रेगुलर करवा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं अपनी क्लास की ओर। आज का जो आगे बढ़ेंगे अपन पेपर नंबर थर्ड है, 34 में 34 की गारंटी हमारी क्लासेज की रहने वाली है, हमारे क्वेश्चंस की रहने वाली है। मतलब ये क्वेश्चंस का ये टारगेट है कि 34 में 34 आप स्कोर कर लोगे। आज का मोटिवेशनल पॉइंट आपके लिए, लोगों की सलाह से बेहतर जिंदगी में खाए हुए ठोकर है। यानी कि लोगों से सलाह लेने से अच्छा है कि आप जिंदगी में ठोकर खा लो, जो जिंदगी को बहुत मजबूत बनाते हैं। यानी कि जो अपन ठोकर खाते हैं जिंदगी में, फेलियर जो हमें मिलता है वो फेलियर हमें जिंदगी में बहुत ज्यादा आगे बढ़ाता है, बहुत ज्यादा मजबूत बनाता है, हमें आगे आने वाली परेशानियों से लड़ने का मजबूती देता है हमारे अंदर, ये ऐसा काम करता है कौन, जो अपन ठोकरें खाते हैं वो। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अब बिना किसी देरी के अब क्वेश्चंस की ओर बढ़ेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने आ रहा है।
हेलो बच्चों, अगर आपको इंग्लिश बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने इंग्लिश इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज, Doubtnut App लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां इंग्लिश के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप हमें से हर बच्चा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो अभी जाइए और Doubtnut App पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ Doubtnut पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
इसका आंसर सभी कमेंट करके बताना। श्रृंगी भवन क्रेटिनाइजेशन के द्वारा बनने वाला अंग नहीं है, कौन सा अंग नहीं है जो क्रेटिनाइजेशन के द्वारा बनता है? बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर, कौन सा ऑर्गन है जो क्रेटिनाइजेशन के द्वारा नहीं बनता, यानी क्रेटिनाइजेशन के द्वारा बनने वाला अंग नहीं है? बाल, नाखून, ईयर और ऑल। बताइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर सभी कैंडिडेट्स बताइए कि the organ formed by the keratinization are not. Question number first का राइट आंसर आपको बताना, हेयर, फिंगरनेल और ईयर। कौन सा ऑर्गन है, कौन सा बॉडी पार्ट से अपना जो क्रेटिनाइजेशन की प्रोसेस के द्वारा नहीं बनता है? इस क्वेश्चंस की इन क्वेश्चंस की पीडीएफ लेने के लिए आप अभी जाइए और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। इसके अलावा हमारे चैनल पर डेली क्विज होती है, क्विज के लिए ग्रुप पे, सॉरी ग्रुप में तो ग्रुप की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए हमारी जो स्टडी विद देव वेबसाइट है, उस वेबसाइट को भी आप चेक करिएगा, क्योंकि वहाँ भी हम PDF time time to PDF provide करवा रहे हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। डेली आपको वहाँ कोई ना कोई पीडीएफ मिल जाती है, तो आप वो जाकर जरूर विजिट कर लिया करें एक बार, ठीक है। बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर तो सभी को पता होगा या सभी ने बता दिया होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट हो जाएगा, कान। यानी कि जो ईयर होते हैं, कान होते हैं, कान क्रेटिनाइजेशन के प्रोसेस के द्वारा नहीं बनते, जबकि बाल और हेयर जो होते हैं क्रेटिनाइजेशन के प्रोसेस द्वारा इनको बनाया जाता है। तो क्वेश्चन इसमें उल्टा भी पूछा जा सकता है कि कौन सा ऑर्गन है जो क्रेटिनाइजेशन के द्वारा बनता है, तो बाल भी होते हैं और हेयर भी होते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका है सेकेंड। अगर आपने अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया हो, लाइक कर देना और शेयर जरूर करना। इस क्लास की पीडीएफ कब मिलेगी आपको? जब आप एक, एक हज़ार व्यू क्रॉस करवा दोगे। जब एक हज़ार व्यू क्रॉस हो जाएंगे, जैसे मैंने कल भी बताया था कि एक हज़ार व्यू क्रॉस होते ही पीडीएफ आपको शेयर कर दी जाएगी, यानी कि एक हज़ार व्यू आपके जैसे ही आ जाएंगे इस क्लास पे, उसके बाद आपको पीडीएफ टेलीग्राम पर, सीधी टेलीग्राम पर पीडीएफ मिलती है। कल वाली भी सीधी मैंने टेलीग्राम पर डाली थी। अगर किसी को किसी क्वेश्चन में डाउट रहता है, जैसे कि कल बहुत सारे दो तीन स्टूडेंट्स को एक दो क्वेश्चनों में डाउट था तो उनका सोल्यूशन सबने मांगा था, तो मैंने उसका सोल्यूशन सोल्व करके उनको टेलीग्राम पर वापस डाल दिया था। तो ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं, आप पूछ सकते हो अगर कोई डाउट आपको रहता है तो किसी भी क्वेश्चंस में। आप सभी को पता है ही सही कि हमारी जो टेलीग्राम आईडी वो है एट द रेट देव परिहार, इस नाम से आप सर्च करोगे तो आपको हमारी आईडी मिल जाएगी और वहां आप मैसेज कर सकते हो पर्सनली भी। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड है, लिवर को लीवर कोहन की दरारों को कौन सी कोशिकाएं प्रतिजीवाणु लाइसोजाइम का स्रावण करती है? लीवर कोन की दरारों की कौन सी कोशिकाएं, यानी कि which cell secreted the crack of liver Cohen's lysozyme antibacterial lysozyme, यानी कि एक जो एंटीबायोटिक लाइसोजाइम जो होता है उसको कौन सी कोशिकाएं सिक्रेटेड करते हैं, यानी कि लाइसोजाइम का सिक्रेशन कौन से सेल्स के द्वारा होता है, लेबर कौन की कौन सी कोशिकाएं होती है जिनके द्वारा लाइसोजाइम का सिक्रेशन होता है। तो बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से इसका राइट आंसर आप बता दीजिए क्या हो सकता है इसका। Argentaffin, argentaffin cells, Paneth cells, zymogen cells या फिर कुप्पर सेल्स। तो बताइए क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो राइट आंसर होगा वो सभी कैंडिडेट्स अभी जल्दी से बताएंगे, और जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया एक बार शेयर कर दीजिए। बहुत ही जबरदस्त, बिल्कुल सौ परसेंट ब्लू प्रिंट पर आधारित क्वेश्चंस रहने वाले और बहुत ही शानदार क्वेश्चंस आपके लिए रहेंगे। पूरा सब्जेक्ट, पूरे क्वेश्चन पे, पूरे सिलेबस के क्वेश्चंस मैं लाता हूँ आपके लिए, जो जितना हो सके उतना ज़्यादा मैं पूरे करने की कोशिश कर रहा हूँ। बस आप सभी थोड़ा सा सपोर्ट करिए ताकि हम भी आपके लिए और ज़्यादा अच्छा कर सके, ठीक है। आज केमिस्ट्री क्लास आपकी नहीं होगी मैम वाली, केमिस्ट्री क्लास उनकी कल होगी पक्का, हंड्रेड परसेंट कल उनकी क्लास होगी सही, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा पेनेथ सेल। लाइसोजाइम का सिक्रेशन किसके द्वारा होता है, आपको इतना ध्यान रखना है, जो लाइसोजाइम एंजाइम होता है, जो एंटीबायोटिक होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, वो क्या करता है, वो किसका सिक्रेशन किससे होता है, वो उसका सिक्रेशन होता है पेनेथ सेल से, यानी कि पेनेथ कोशिकाओं से लाइसोजाइम का सिक्रेशन होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन से आपका क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका, बताना इसका राइट आंसर। रक्त द्वारा अवशोषित CO2 का लगभग 70% भाग फेफड़ों तक परिवहन कैसे होता है? तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्ड का right answer, how about 70% of the CO2 absorbed by blood is transport to the lungs, यानी कि रक्त द्वारा अवशोषित CO2 का लगभग सत्तर प्रतिशत भाग फेफड़ों तक परिवहन कैसे होता है? गैसों के अणुओं की गुलन अवस्था के द्वारा, लाल रक्त कणिकाओं से बंधन के बंधन करके, कार्बन अमीनो कार्बमिनो हीमोग्लोबिन के रूप में या बाइकार्बोनेट आयन के रूप में। तो बताइए क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर क्या हो जाएगा। सत्तर परसेंट सी ओ टू की नहीं पूछ रहा है, ऑक्सीजन की नहीं पूछ रहा, ध्यान भी रखना है भी। सी ओ टू की पूछा है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना, बहुत सारे इसमें जल्दबाजी में बाबू को किसको ओ टू वाला लगा देंगे तो ओ टू वाला नहीं होगा, सी ओ टू की पूछा है उसने, तो सी ओ टू का किस लिए होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, कार्बोनेट बाइकार्बोनेट आयन के रूप में, एज ए बाइकार्बोनेट आयन, यानी कि जो रक्त में जो अवशोषित होती है सी ओ टू, उसका जो 70% फेफड़ों तक जो परिवहन होता है, फेफड़ों तक जो परिवहन होता है किसके द्वारा होता है, बाइकार्बोनेट आयन के द्वारा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन से आपका question number four, question number four का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से आपको बताना है। रुधिर की तुलना में लिम्फ होता है, lymph is compared to blood, यानी कि आपको रुधिर की तुलना में लिम्फ बताना है, मतलब लिम्फ क्या होता है, कहने का मतलब यह है कि लिम्फ होता क्या है। ब्लड तो आप जानते हो, ब्लड में तो सभी आ जाएंगे, कण भी आ जाएंगे, प्लाज्मा भी आ जाएंगे, सब आ जाएंगे, लेकिन लिम्फ होता क्या है, लिम्फ के बारे में आपको बताना है। प्लाज्मा रहित, प्रोटीन रहित प्लाज्मा युक्त, अधिक डब्ल्यूबीसी युक्त तथा आरबीसी रहित, अधिक आरबीसी तथा कम डब्ल्यूबीसी युक्त। बताइए क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर। तो जो लिम्फ होता है, लिम्फ के बारे में आपको बताना है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर आपको बता देना है, जल्दी से बताइए। और एक बार आप ना शेयर जरूर कर देना, जितना हो सके उतना ज़्यादा, जल्दी से जल्दी।
आज के सेशंस में लाइव में 100 प्लस रहने चाहिए, सभी 100 प्लस लाइव होने ही चाहिए। जो आपका प्राइमरिंग चल रहा है 100 प्लस इसमें होना चाहिए। आप एक बार शेयर करिए जो रोज आप जितने भी आप group, WhatsApp group, Facebook group या टेलीग्राम या जित इंस्टाग्राम, कहीं भी आप हर जगह स्टोरी लगाया करो यार, क्वेश्चन क्लासेज की हर जगह स्टोरी लगाया करो। अगर आप सभी जो भी स्टोरी लगाते हो मेरे को जरूर मेंशन किया करो। जितने भी स्टूडेंट्स इंस्टा पे स्टोरी लगाते हैं, देखूंगा आज कितने स्टूडेंट्स इंस्टा पे स्टोरी लगाते हैं और मेरे को मेंशन कर देना। मेरे इंस्टा आईडी आपको पता है, देव परिहार, देव परिहार देख लेना, आपको पता है आर जी जीरो आठ के नाम से आप ये स्टोरी इंस्टा पे स्टोरी लगाकर आज मुझे मेंशन कौन कौन करता है देखता हूं। अगर जिसने मेंशन नहीं किया देख लेना, फिर जो भी इंस्टा चलाता है सब मेंशन करोगे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। आपको अगर सिलेक्शन, सिलेक्शन लेना है तो आप मेंशन करना होगा आपको, ठीक है, ध्यान रखना है बात को। कौन कौन मेंशन करता है आज पता चलेगा। इस क्लास का जो क्लास है इसकी स्टोरी आपको लगानी है, आपको पता है आजकल लिंक भी लगने लगी है। इसके साथ साथ आपको इसके जो इसका स्क्रीनशॉट है उसको लेके लिंक कॉपी करके इसको लगा देना है, ठीक है, लगाना पक्का। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, अधिक आरबीसी युक्त और सॉरी अधिक डब्ल्यूबीसी युक्त और आरबीसी रहित, यानी कि इसमें आर डब्ल्यूबीसी तो होती है, लिम्फ में डब्ल्यूबीसी होती है, लेकिन इसमें आरबीसी नहीं होती। बस ये चीज आपको ध्यान रख लेना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके लिए है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ग्लूकोज का अवशोषण वक्र वृक्क नलिकाओं के किस भाग में होता है, यानी कि glucose is absorbed in which part of the renal tube. Renal tube के कौन से पार्ट में ग्लूकोज का अवशोषण होता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर आज ही बताइए, इसका राइट आंसर आज ही बताना, आपको देरी नहीं करनी, जल्दी से बता दीजिए। फिर अगले क्वेश्चंस की ओर हम बढ़ेंगे। कल आपकी फिजिक्स की क्लास भी होगी, मेरी वाले फिजिक्स की क्लास कल होगी, इसके टाइम में आपको बता दूंगा। मेरी क्लासेज अब रेगुलर आएगी, आप सभी क्या मेरी क्लासेज लेने के लिए रेडी हो? फिजिक्स में अगर आपको नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में पूरे से पूरे मार्क्स लाने हैं तो फिजिक्स की एक भी क्लास हमारी मिस मत करना। सौ परसेंट गारंटी के साथ आप फिजिक्स में महारत हासिल कर लोगे, ये बात आपको ध्यान रख लेनी है। बताइए क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर, ग्लूकोज का अवशोषण रीनल ट्यूब की कौन किस भाग में होता है? Collecting duct, in nearest coiled coiled tube और रिमोट कॉइल्ड ट्यूब या फिर हैंडल लूप। बताइए क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर, समीप संग्रह नलिका, समीपस्थ कुंडलित नलिका, दूरस्थ कुंडलित नलिका या हैंडल लूप। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर बताइए जल्दी से, इसका राइट आंसर आप बता दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर जो आपका होने वाला है ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, समीपस्थ कुंड, समीपस्थ कुंडलित नलिका। क्या होगा? ऑप्शन नंबर फाइव होने वाला है, समीपस्थ कुंडलित नलिका होगा, यानी कि ग्लूकोज का अवशोषण रीनल ट्यूब के जो पीसीटी होती है, किसमें? पीसीटी में होती है, पीसीटी यानी कि समीपस्थ कुंडलित नलिका, इसको पीसीटी भी बोला जाता है और इसको डीसीटी बोलते हैं, ठीक है, डीसीटी। और इसको, ठीक है, ये बात आप ध्यान रख लेना, क्योंकि नहीं तो आपको कभी कभार क्या होता है एग्जाम में पीसीटी डीसीटी देकर भी आपसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। तो समीपस्थ को पीसीटी और डीसीटी दूरस्थ कुंडलित नलिका को। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, बिल्कुल राइट हो जाएगा, पीसीटी यानी कि समीपस्थ कुंडलित नलिका में ग्लूकोज का अवशोषण होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका जो रहने वाला है इस प्रकार रहेगा, रेनवियर का नोड कहाँ स्थित होता है? तो बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर, रेनवियर का नोड कहाँ स्थित होता है, जल्दी से बताइए। Where is node of Ranvier located? Myotome, nephron, axon और टेलोन्ट्रिया, टेलोन्ट्रियन। बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर सभी कैंडिडेट्स, रेनवियर का नोड कहाँ स्थित होता है? माइटो, माइटोन में, नेफ्रॉन में, एक्सोन में और टेलोडेन, टेलोन्ट्रिया में, टेलोन्ट्रिया में। बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर सभी स्टूडेंट्स अभी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारा वेबसाइट विजिट नहीं की है, हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं कर रखा हो तो ज्वाइन कर लेना, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपने फिजिक्स की जो पूरी प्लेलिस्ट है वो अभी तक नहीं देखी हो तो आप उसको 10 दिन में या 2 दिन में भी उसको कंप्लीट पढ़कर आप अपना सिलेक्शन ले सकते हो। बहुत ही शानदार तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से वो पढ़ा रख, बता रखी है। और आप हमारे अगर पीडीएफ लेना चाहते हो, पीसीबी की पीडीएफ अगर आप लेना चाहते हो, क्वेश्चन बैंक की नहीं है, ये एक पीडीएफ है आपकी थ्योरेटिकल जो पीडीएफ थी वो लेना चाहते हो, जो हमारे हमने बुक्स प्रिंट करवाई थी वही पीडीएफ है। एक सौ बीस रुपये में आपको तीनों पीडीएफ अवेल, अवेलेबल करवा रहे हैं हम अभी, तो आप ले सकते हो। एग्जाम तक इसकी प्राइस एक सौ बीस रुपये रहने वाली है। आपका एग्जाम जनवरी में होने वाला, ये पहले डिसाइड हो गया। और फॉर्म भरने की डेट, लास्ट डेट आपको पता है बारह तारीख तक आप पेमेंट कर पाओगे, तेरह तक आप फॉर्म भर पाओगे, ऐसा कुछ उसमें दे रखा है नोटिफिकेशन में। तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना। अगर फॉर्म नहीं भरा हो तो आप फॉर्म भर देना। मैं आपको बताऊंगा कितने फॉर्म अब तक भर चुके हैं, लेकिन आप सब उस डेटा को फेक बताते हो तो वो फेक नहीं है, बिल्कुल रियल डेटा रहता है, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा एक्सोन। रेनवेयर का नोड कहां स्थित होता है? रेनवेयर का नोड होता है एक्सोन में स्थित होता है। कहां पर होता है? एक्सोन में स्थित होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है अपना कि नेत्र गोलक की भित्ति में परतों की संख्या होती है, the number of layer in the wall of the eyes sphere is. तो बताइए क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर, जो नेत्र गोलक होता है, नेत्र गोलक की भित्ति में परतों की संख्या कितनी होती है, कितनी लेयर्स होती है, लेयर्स की संख्या आपको बतानी है। जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। लेयर्स की संख्या कितनी होती है, कितने लेयर्स पाई जाती है नेत्र गोलक की भित्ति में, उसकी ओल जो होती है ओल में कितने लेयर्स पाए जाते हैं, जल्दी से क्वेश्चंस का राइट आंसर बता दीजिए। अगले क्वेश्चंस की ओर हम बढ़ेंगे। और पीडीएफ के लिए आपको टारगेट पता है एक हज़ार व्यू कंप्लीट होते हैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी। आप जितना जल्दी एक हज़ार व्यू कंप्लीट करवाओगे उतना जल्दी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और देख कर जाने से कोई मतलब नहीं, आप सब्सक्राइब करके जाओ चैनल को। सब्सक्राइब करके बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं, सिक्सटी परसेंट लोग ऐसे हैं जो ओनली वीडियो देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते, तो ये आपकी सबसे गंदी आदत है। अगर आप देख रहे हो तो आप सब्सक्राइब करके जाइए। जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं आज सभी सब्सक्राइब करेंगे, जिन्होंने नहीं कर रखा वो भी। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर कौन सा बिल्कुल हो जाएगा, सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेत्र गोले की भित्ति में परतों की संख्या होती है कितनी होती है? तीन होती है। कितनी होती है दोस्तों? तीन होती है, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट है आपका। क्वेश्चन नंबर एट आपका जो रहेगा, मानव नर में यौनारंभ शुरू हो जाता है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर, मानव नर में यौन यौवनारंभ शुरू हो जाता है, कौन सी जगह, कौन से एयर में जाके यौवनारंभ शुरू होता है? बताइए क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर।
मैच्योरिटी कब से आना स्टार्ट हो, यौनारंभ कब से शुरू हो जाता है, इसका राइट आंसर आप बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर एट का जल्दी से बताइए, यौनारंभ कब से शुरू होता है? दस से बारह ईयर की ईयर में है, चौदह से सोलह ईयर, सोलह से अट्ठारह या बारह से चौदह। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर, नर की बात की जा रही है, मादा की बात नहीं की जा रही। क्वेश्चंस पे ध्यान देना अच्छे तरीके से, क्वेश्चंस क्या पूछ रहा है, मेल या फीमेल, उसमें भी ध्यान देना आपको जरूरी है। तो मेल की बात की जा रही है, मेल में कितने पे होता है, तो बताइए क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर तो आप बता दीजिए। और इसके साथ साथ आप ये भी बताइए कि मानव मादा में यानी कि फीमेल में कब यौवनारंभ स्टार्ट होता है, फीमेल में कब होता है। मेल का तो इसमें ऑप्शन है, फीमेल का भी इसमें बता, फीमेल का कब होगा, पहले मेल का बताइए आप सभी। तो मेल का जो होने वाला है, मेल का होता है चौदह से सोलह ईयर में। ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट हो जाएगा, चौदह से सोलह ईयर में उसका क्या होता है, यौवनारंभ शुरू हो जाता है। लेकिन अगर आप बात करते हैं अपन फीमेल की बात करें तो फीमेल में कब होता है, फीमेल में जो शुरू होता है यौवनारंभ कब शुरू होता है, बताइए क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर ही। इसी में मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं आपसे, फीमेल के लिए आपको बताना है, ये तो मेल के लिए दे रखा है, फीमेल के लिए आप सभी जल्दी से बताइए यौवनारंभ कितना होता है फीमेल के लिए, कौन सी एज में यौवनारंभ स्टार्ट होता है फीमेल में, जल्दी से क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर बता दीजिए प्यारे दोस्तों। और अगर आपने अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किया हो तो अभी लाइक कर दीजिए और एक बार शेयर कर दीजिए। चलिए बताइए इसका राइट आंसर जो होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर, मतलब अगर फीमेल की बात की जाए तो फीमेल में होता है बारह से चौदह ईयर, यानी कि बारह से चौदह साल की जो भी फीमेल्स होती है उनमें यौनारंभ स्टार्ट हो जाता है और मेल में चौदह से सोलह साल। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, अधिवक्र ग्रंथि का वजन कितना होता है, यानी कि एड्रिनल ग्लैंड्स जो होती है, एड्रिनल ग्लैंड्स का जो वजन होता है लगभग कितना वेट होता है, उसका अप्रोक्सीमेटली वेट आपको बताना है। बताइए कितना होता है उसका वेट अप्रोक्सीमेटली, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर की अधिवक्र ग्रंथि का वजन लगभग कितना होता है, एड्रिनल ग्लैंड्स जो होती है उसका लगभग वेट आपको बताना है कितना होता है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर आप सभी कैंडिडेट्स जल्दी से बता दीजिए। और आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को या टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं कर रखा हो तो दोनों को ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे रखा है, ठीक है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड होगा चार से छह ग्राम। जो एड्रिनल ग्लैंड्स होती है, एड्रिनल ग्लैंड्स का जो वेट होता है चार से छह ग्राम होता है। कितना होता है? चार से छह ग्राम होता है, ठीक है। ध्यान रख लेना कितना होता है, चार से छह ग्राम किसका वेट होता है, एड्रिनल ग्लैंड्स का वेट होता है। बाकी आपको पता होगा कि ये क्वेश्चंस ऐसे ही आएंगे, आप बहुत सारे बोलेंगे कि ऐसे क्वेश्चंस आ ही नहीं सकते एंट्रेंस एग्जाम में। भाई एंट्रेंस एग्जाम का लास्ट है दो हज़ार बीस के पेपर के आधार पर पेपर आएंगे। आपको दो हज़ार बीस का पेपर आपने देखा होगा कितना ईजी था, सेम उसी पैटर्न पर पेपर इस बार आने वाला है। तो ये कोई नहीं बोल सकता कि पेपर ऐसे नहीं आएगा। नीट का एग्जाम नहीं है ये, या एम्स का भी, एम्स का भी इतना टफ नहीं था, एम्स का भी ऐसे ही पेपर, एम्स में भी क्वेश्चन पूछे जाने के लायक क्वेश्चन है। जो आपको फर्स्ट इक्कीस क्वेश्चन मिलेंगे, सार फर्स्ट इक्कीस क्या आप बोल देख लो, आपको मतलब पच्चीस तीस क्वेश्चन जो अभी मैं कराऊंगा सारे क्वेश्चन एम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तीन चार क्वेश्चन को छोड़ के बाकी सब क्वेश्चन एम्स के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। एम्स में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो अगर आप एम्स की भी तैयारी कर रहे हो तो ये क्वेश्चन आपको करना अनिवार्य है। एम्स वाले भी इस बात को ध्यान रख लेना। हिंदी और इंग्लिश मीडियम में दोनों के लिए मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है अपना, क्या रहने वाला है क्वेश्चन नंबर टेन कि नवजात शिशुओं में त्रिक में कशेरुकों की संख्या होती है, यानी कि the number of vertebra in the sacrum is in newborns. बताइए क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर, यानी कि सेक्रम जो होती है, सेक्रम में जो कशेरुकाओं की संख्या बतानी है, बताइए एक तीन चार पांच। क्वेश्चन नंबर टेन, जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बताइए क्या होने वाला है इसका राइट आंसर। तो नवजात की बात की जा रही है, यानी कि जो न्यू नेटल्स होते हैं, न्यू बॉर्न बेबी होते हैं, न्यू बॉर्न बेबी की बात की जा रही है। न्यू बॉर्न बेबी में कितनी होती है सेक्रम कशेरुकाओं की संख्या? जल्दी से क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर आप सभी स्टूडेंट्स बता दीजिए। तो कमेंट बॉक्स आपके साथ चल रहा है, चैटिंग बॉक्स आपके पास चल रही है, और इसके अलावा आप सभी चैट में या कमेंट्स में किसी गर्ल्स या किसी को भी गलत बात नहीं बोलोगे। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर हम बात करेंगे। योग के रासायनिक संगठन में प्रोटीन की प्रतिशतता होती है। बताइए दोस्तों, the chemical composition of the yolk has a percentage of protein. बताइए क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर आप सभी कैंडिडेट्स बता दीजिए कि योग के रासायनिक संगठन में प्रोटीन की प्रतिशतता होती है, कितनी प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है? जो एक योग होता है, योग में कितना प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है? जल्दी से क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर आप बताइए। और एक बार शेयर करना चाहो कर सकते हो, बाकी आप जल्दी जल्दी आंसर बता दीजिए क्योंकि अपना क्लास नहीं तो लॉन्ग हो जाएगी। जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। 40 मिनट में कैसे भी करें क्वेश्चन कंप्लीट करवाने हैं अपन को। 34 क्वेश्चंस रहेंगे जो 40 मिनट में कंप्लीट करवाने हैं। तो सभी कैंडिडेट्स आप जल्दी जल्दी आंसर कर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल राइट हो जाएगा। Thirty two point thirty point two thirty point thirty two point six प्रतिशत जो होता है प्रोटीन पाया जाता है किसमें? योक सेल्स होती है, योक में कितना पाया जाता है? थर्टी टू पॉइंट सिक्स परसेंट क्या पाया जाता है? प्रोटीन पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की, सॉरी ट्वेल्व की बात करेंगे। युग्मकों के पराग केंद्रकों का संलयन क्या कहलाता है? तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा। जो पराग केंद्रक होते हैं उनका संलयन क्या कहलाएगा? सिनगेमी, केरियोगेमी या उभय मिश्रण? बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर। जल्दी से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर आप सभी स्टूडेंट्स कमेंट करके बता दीजिए, चैटिंग बॉक्स में चैट करके बता दीजिए। आपके लिए हिंदी और इंग्लिश में हम मेहनत करते हैं, अगर आप सभी लोग इस चीज का हमें फायदा नहीं दोगे, आप सभी शेयर लाइक नहीं करोगे तो हमें भी बुरा लगता है और हम आपके लिए फिर हम भी डिमोटिवेट हो जाते हैं, क्योंकि आप जिस प्रकार डिमोटिवेट होते हो उसी प्रकार हम भी डिमोटिवेट होते हैं। क्योंकि क्या होता है कि सपोर्ट होता है तो दोनों तरफ से होता है, अगर एक तरफ का सपोर्ट टूट जाता है तो स्टूडेंट एक तरफ का सपोर्ट टूट जाता है तो हम डिमोटिवेट हो जाते हैं। चाहे अगर मेरा सपोर्ट टूट जाएगा तो आप डिमोटिवेट हो जाओगे, अगर आपका सपोर्ट टूट जाएगा तो मैं डिमोटिवेट हो जाऊंगा। तो इस बात का आप ऑब्वियसली ध्यान रखें, स्पेशली ध्यान रखें कि हाँ सपोर्ट दोनों तरफ से होना चाहिए, बराबर सपोर्ट रहेगा तब जाके मजा आएगा पढ़ने का, तब जाके आपको सिलेक्शन के चांसेस बढ़ते जाएंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट हो जाएगा, केरियोगेमी, यानी कि युग्मकों के पराग केंद्रकों के संलयन को क्या कहा जाता है? केरियोगेमी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? केरियोगेमी गेमी कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की हम बात करेंगे, प्रत्येक छाती के
ग्रंथिमय उत्तक 15-20 बार विभाजित होते हैं, उसे क्या बोला जाता है? मेमोरी नलिकाओं में या मेमोरी ग्रंथियों में या फिर मेमोरी पालियों में या फिर किसी में नहीं। यानी कि प्रत्येक जो चेस्ट होता है, चेस्ट में जो ग्रंथि यानी कि ग्लैंडुलर टिश्यूज होते हैं वो 15 से 20 बार डिवाइड होते हैं। किस चीज में डिवाइड होते हैं आपको आंसर आना चाहिए। क्वेश्चंस इजी है बट आपको घुमा के क्वेश्चंस पूछा गया है। जल्दी से बताइए, इसमें क्वेश्चंस में इजी है लेकिन उसको क्या बोला जाता है, किसमें डिवाइड होते हैं? पालियों में होते हैं, ग्रंथियों में होते हैं, नलिकाओं में होते हैं। जल्दी से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व थर्टीन का राइट आंसर बताइए। प्रत्येक छाती में बताइए, प्रत्येक बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर क्या होना चाहिए, इसका राइट आंसर थर्टीन का राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए आप सभी। और एक बार आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप अपने फ्रेंड्स को भी हमारे इस चैनल पर जरूर बुलाएं। जो नहीं ज-, नहीं जानते हमारे चैनल के बारे में, जिनको पता नहीं है उनको भी एक बार बताइए। जो 60% लोग बिना देखे चैनल को बिना सब्सक्राइब करके वीडियो देखकर जा रहे हैं, उनसे भी छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वो भी वीडियो देखकर सब्सक्राइब करके जाए, बिना ऐसे ना जाए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन नंबर आपका होगा ऑप्शन नंबर थर्ड मेमोरी पालिया, यानी कि मेमोरी पालिया, यानी कि जो आप सभी को सुना होगा कि स्तन, प्रत्येक स्तन ग्रंथि 15 से 20 पालियों में विभक्त होती है, तो इसका विभक्त क्या होगा, 15 से 20 पालियां ही होगी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। इस प्रकार भी इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपका जो रहेगा आंसर आपको बताना है क्या होगा इसका। मादा में रजस्राव को किसके दिए जाने से आगे को टाला जा सकता है, यानी कि कौन सी चीज को अगर हम फीमेल को दे दे तो जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसको आगे तक टाला जा सकता है, आगे बढ़ाया जा सकता है। मान लो किसी का जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है वो हो रहा है कि 15 को हो रहा है, पंद्रह, पंद्रह दिसंबर को स्टार्ट है, तो उसको, उसको कुछ एक चीज देके, कुछ हार्मोन्स देके उसको कब तक बढ़ाया जा सकता है, एक महीना और एक्सटेंड किया जा सकता है या कुछ टाइम एक्सटेंड किया जा सकता है। मतलब जितना दिन एक्सटेंड करना हो उस हिसाब से कौन क्या चीज दी जाती है जिससे वो एक्सटेंड हो जाता है, उसकी आगे डेट डिले हो जाता है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर। केवल एच ओनली एल एच यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, एफएसएच या फिर एलएच का संयोजन, या एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन का संयोजन, या एफएसएच ओनली एफएसएच। बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर। सभी स्टूडेंट्स जल्दी से बता दीजिए, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप सभी जल्दी बताइए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप डिसलाइक ना करें, क्योंकि डिसलाइक करने से वैसे यूट्यूब ने अच्छा किया, डिसलाइक का आंकड़ा वैसे गायब कर दिया लोगों को जिनको पसंद जानबूझ के जो डिसलाइक करते थे उनके लिए यूट्यूब खुद समझ गया कि हाँ कुछ लोग ऐसे करते तो डिसलाइक का ऑप्शन ऑलरेडी यूट्यूब ने सभी चैनल से, सभी यूट्यूब चैनल से हटा दिया है। उसमें ओनली डिसलाइक ही दिखेगा, वहां आपको शो नहीं होगा कितने लाइक है कितने डिसलाइक है, ओनली लाइक ही आपको शो होंगे। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का संयोजन दिया जाता है। यानी कि मानव मादा में रजस्राव यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल को, अ, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का जो कॉम्बिनेशन है वो देकर आगे तक टाला जा सकता है। क्या किया जा सकता है? आगे तक टाला जा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 आपका जो रहेगा, निम्न में से कौन सा लिंग संलग्न रोग है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। निम्न में से कौन सा लिंग संलग्न रोग है, जल्दी से बताइए।
ल्यूकेमिया, फिनाइल कीटोनेरिया, वर्णांधता या डाउन सिंड्रोम। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर आपको बताना है। 15 का राइट आंसर आपको जल्दी से बता देना, लिंग संलग्न रोग कौन सा है, जल्दी से बताइए इसमें। तो क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन नंबर आपका थर्ड हो जाएगा, कलर ब्लाइंडनेस, यानी कि वर्णांधता होती है। वर्णांधता क्या होता है? लिंग संलग्न रोग होता है। वर्ण वर्णांधता जो होती है यह लिंग संलग्न रोग होता है। कौन सा? एक्स लिंग, एक्स लिंग संलग्न रोग होता है। इसमें फीमेल वाहक होती है लेकिन मेल कभी वाहक नहीं हो सकता। फीमेल वाहक हो सकती है इसमें, लेकिन मेल इसमें कभी भी वाहक नहीं होगा, क्योंकि ये एक्स संलग्न रोग है तो एक्स एक्स आ सकता है, लेकिन एक्स वाई आते डायरेक्ट मतलब वाहक नहीं हो जाएगा, ये रोगी हो जाएगा। मेल हमेशा रोगी रहेगा, कभी वाहक नहीं हो सकता। फीमेल वाहक हो सकती है, रोगी भी हो सकती है, वाहक भी हो सकती है, दोनों हो सकती है, लेकिन मेल कभी भी इसमें वाहक नहीं होगा, वो ओनली रो, रोगी रहेगा। ठीक है, चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। इस क्वेश्चन का हो गया वर्णांधता। अगला क्वेश्चन से अपना क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो रहने वाला है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात हम करेंगे, हीमोफीलिया के बारे में कौन सा कथन गलत है? गलत कथन आपको बताना है। जल्दी से चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। एक लिंग संलग्न रोग है, ये एक अप्रभावी रोग है, इसके अलावा ये एक प्रभावी रोग है, और लास्ट का जो ऑप्शन है कि रुधिर स्कंदन में निहित केवल एक प्रोटीन प्रभावी रोग है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट, सिक्सटीन का राइट आंसर आपको बताना है। जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर एक ही ऑप्शन होगा, बाकी सब हीमोफीलिया के संदर्भ में हीमोफीलिया के लिए राइट है, लेकिन एक हीमोफीलिया के अनुसार गलत है। तो कौन सा गलत है आपको वो डिसाइड करके बताना है। जल्दी से इसका आंसर आप बताइए, और इसकी पीडीएफ आपको तभी मिलेगी जब 1000 व्यू क्रॉस हो जाएंगे। आपको 1000 व्यू क्रॉस होते ही जस्ट पीडीएफ डाल दी जाती है। आप सभी को पता है, रात भी आपको देख लिया होगा फिजिक्स की जो कल क्लास हुई थी 1000 व्यू होते मैंने उसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर सीधी डाउनलोड भेज दी थी, आपने डाउनलोड भी कर ली होगी, यह बहुत अच्छी बात है। बताइए क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर, हीमोफीलिया के बारे में कौन सा कथन गलत है? ये एक लिंग संलग्न रोग होता है, बिल्कुल राइट बात है, ये एक लिंग संलग्न रोग होता है। ये एक अप्रभावी रोग होता है, हाँ बिल्कुल सही बात है, ये अप्रभावी रोग होता है। तो अप्रभावी रोग तो यहीं से ये अप्रभावी होता है, यानी कि इसका मतलब यही इसका राइट होगा, क्योंकि ये प्रभावी नहीं हो सकता। तो इसका ये क्या होता है, हीमोफीलिया एक अप एक प्रभावी रोग है, ये गलत है इसके लिए। बाकी स्कंदन के लिए एक प्रोटीन प्रभावी रोग होता है, यानी कि प्रोटीन इसमें अमीनो अम्ल प्रभावित होते हैं और अमीनो अम्ल से प्रोटीन बनता है, उसी प्रकार इसका क्या हो गया, प्रोटीन प्रभावी रोग है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड अपना बिल्कुल राइट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवनटीन की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज पाए जाते हैं। बताइए रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज पाए जाते हैं कहां पाए जाते हैं? स्तनधारियों की कोशिकाओं में, जीवाणु भोजियों में, जीवाणु में या पादप कोशिका में। जल्दी से क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर आपको बताना है। सभी स्टूडेंट जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बता दीजिए क्या होगा कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम पाए जाते हैं, कहां पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल थर्ड बिल्कुल राइट हो जाएगा, जीवाणु में। किसमें पाया जाता है? बैक्टीरिया में पाए जाते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन एटीन, अभिगमन के कारण किसी देश की जनसंख्या में वृद्धि क्या कहलाती है? प्रवास माइग्रेशन, आप्रवासन इमिग्रेशन, उत्प्रवासन एमिग्रेशन और विशुद्ध आप्रवासन यानी कि प्योर इमिग्रेशन। तो बताइए क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर, यानी कि अभिगमन के कारण, अभिगमन के कारण किसी देश की जनसंख्या में वृद्धि क्या कहलाती है? What is the growth of population of a country due to access. तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। जल्दी से आंसर इसका आप कमेंट करिएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो आपका रहेगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, बिल्कुल राइट हो जाएगा, विशुद्ध आप्रवासन यानी कि प्योर, प्योर इमिग्रेशन। क्या होता है? ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, निष्क्रिय टीके का उदाहरण है आईजीजी, आईजीए, आईजीई और आईजीएम। बताइए क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर क्या होने वाला है। जल्दी से क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर आप सभी बताइए। तो निष्क्रिय टीके का उदाहरण कौन सा है? सभी स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर जल्दी से और फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए, निष्क्रिय टीके का एग्जाम्पल कौन सा है। तो आईजीजी, आईजीए और आईजीई और आईजीएम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो आपका रहेगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड आईजीई, जो किसके लिए? एलर्जी के लिए उत्तरदायी होता है। किसके लिए? एलर्जी के लिए होता है और आईजीई निष्क्रिय टीके का एग्जाम्पल है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है। क्वेश्चन नंबर 20 आपका तृतीयक मलेरिया किससे होता है? बताइए क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर कि तृतीयक मलेरिया किससे होता है। ऑप्शन है एनाफिलीज, क्यूलेक्स नर से, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स से, इसके अलावा हाइड्रा से। बताइए क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट लगता है तो आप बेफिक्र होकर मैसेज करिएगा, उसका रिप्लाई आपको दिया जाएगा। जो भी जहाँ पे जिस तरह से कांटेक्ट में है मेरे, उस वहाँ पे मैसेज करिएगा, मैं उसका सॉल्यूशन आपको पूरा सॉल्यूशन सहित आपको पूरी जानकारी दे दूंगा। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो आप मैसेज करिएगा बस। तृतीयक नर किससे होते, तृतीयक मलेरिया किससे होता है? तो ये होता है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स से ही होता है। किससे होता है? प्लाज्मोडियम वाइवेक्स से होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, रेशम कीट की लार्वा अवस्था कितने दिन की होती है? बताइए। How many days in the larva stage of silk worm. बताइए सिल्क वॉर्म के जो ला-, लार्वा स्टेज है वो कितने डेज की होती है? 10 से 12 दिन, 30 से 35 दिन, 27 से 30 दिन या 5 से 10 दिन। बताइए क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर जो आपका होने वाला है वो हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर, जल्दी से आप पहले बता दीजिए फिर मैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट हो जाएगा? 30 से 35 दिन, 30 से 35 दिन की होती है। कितनी होती है? 30 से 35 दिन की होती है। किसकी? जो रेशम कीट है, रेशम कीट की लार्वा अवस्था 30 से 35 दिन की होती है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 22 की ओर हम बढ़ते हैं। आप सभी आंसर बताइएगा। मनुष्य के छाती, मेरुरज्जु, मस्तिष्क, उदर आदि रोगों के निदान में सहायक हैं। तो बताइए कौन सी मशीन है जिसका यूज मनुष्य की छाती को,
यानी कि चेस्ट को, मेरुरज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड को, ब्रेन मस्तिष्क और उदर यानी कि एब्डोमन में जो भी रोग है उनको, उनकी जांच के लिए, उनकी मतलब डायग्नोसिस के लिए यूज किया जाता है। ऑप्शन है आपके पास सीटी स्कैन, ईसीजी या ईईजी। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको बताना है, क्या होने वाला है। जल्दी से आंसर आप कमेंट करके बता दीजिए दोस्तों, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। तो आप सभी को पता है जो ईईजी होता है, ईईजी स्पेशली ब्रेन के लिए होता है, ईसीजी स्पेशली हार्ट के लिए होता है, तो ये तो होगा ही नहीं, दोनों ऑप्शन बचा अपने पास सीटी स्कैन, तो ऑप्शन राइट क्या हो जाएगा अपना सीटी स्कैन। सीटी स्कैन का यूज आपको छाती के लिए किया जाता है। अभी जो कोविड टाइम पे बहुत ज़्यादा सीटी स्कैन हुए थे, मेरुरज्जु के लिए सीटी स्कैन किया जाता है। हर जाँच, हर हर किसी न किसी जांच के लिए सीटी स्कैन का यूज होता है, मस्तिष्क के लिए, उदर गुहा के लिए, सबके लिए सीटी स्कैन की जांच होती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है, एंटीपोडल सेल्स यानी कि प्रतिमुखी कोशिकाएं उपस्थित होती है, इनको एंटीपैथिक सेल्स भी बोला जाता है और एंटीपोडल सेल्स भी बोला जाता है। तो बताइए एंटीपोडल सेल्स कहाँ उपस्थित होती हैं और कितनी होती है, उपस्थित होती है मतलब कितनी होती है और कहाँ होती है। तीन होती है निभाग के सिरे की ओर, तीन होती है दो बीजांड द्वार सिरे की ओर, या दो होती है निभाग सिरे की ओर, दो बीजांड द्वार सिरे सिरे के। तो क्वेश्चन नंबर 23 का राइट आंसर आप बताओगे, इसका जो राइट आंसर होगा वो जल्दी से आप कमेंट करके मुझे बताइए। मैं अगले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर बढ़ूंगा, आप सभी जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए। और एक बार आप सभी ने अगर लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर देना, क्योंकि अब क्लास खत्म होने वाली है, ओनली 11 क्वेश्चंस और बचे हुए हैं आप सभी के लिए। आप सभी के सपोर्ट से ये क्वेश्चंस मैं लाता हूँ, इन सभी की पीडीएफ भी आपको देता हूँ। बाकी नहीं तो मेरे को इसमें कोई मजा नहीं आ रहा पीडीएफ आपको देने में, बट मैं पीडीएफ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ कि आप सभी सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए जो स्टूडेंट सपोर्ट कर रहे हैं, जो हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छी मौका है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि टेलीग्राम को भी अपने सारे फ्रेंड्सों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जितना हो सके उतना ज़्यादा टेलीग्राम पर भी आप सब्सक्राइबर बढ़ाइए, वहाँ भी आप जोड़िए लोगों को जितना हो सके उतना ज़्यादा। इसके अलावा यूट्यूब पर आप सभी और ज़्यादा सपोर्ट करिए, ताकि हमारा जो सब्सक्रिप्शन रेट है वो बिल्कुल डाउन हो चुका है। इस मंथ में बहुत ही कम सब्सक्रिप्शन रेट है, जो आप सभी के सपोर्ट से ही बढ़ सकता है। तो आप सब्सक्रिप्शन रेट बढ़ाइए, क्योंकि आपको कोई भी पेमेंट यहाँ नहीं दिया जा रहा, आपसे कोई भी पेमेंट नहीं लिया जा रहा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए तैयारी करवाई जा रही है। पेपर भी आपको ये जो पेपर आ रहे हैं लगभग मैं ऐसे बहुत सारे पेपर एग्जाम तक ऐसे ही करवाता रहूँगा, रेगुलर ऐसे पेपर आपको मिलते रहेंगे। केमिस्ट्री के पेपर आपकी मैम करवाई रही है आपके लिए। बाकी जैसे एग्जाम डेट फिक्स हो जाए उसके बाद मैं भी खुद भी करवाना स्टार्ट कर दूंगा आपके लिए। बाकी जो हो रहे हैं, जो मैम करवा रही है वो क्वेश्चंस मैं ही सिलेक्ट करके उनको देता हूँ, वो करवाते हैं, क्योंकि मेरे को अकेला मैं नहीं कर पाता इतना काम, इसलिए मैं फिर उनको दे देता हूँ, तो खुद वो बना लेते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तीन होती है एंटीपोडल सेल्स, कितनी होती है? तीन होती है। और कहाँ होती है? ये निभागीय सिरे की ओर उपस्थित होती है। कहाँ पर होती है? निभागीय सिरे की ओर उपस्थित होती है। अगला क्वेश्चन, बताना इसका राइट आंसर। परागनली की वृद्धि होती है, कैसे होती है? एक दिशीय रसायनानुवर्ती, द्विदिशीय, द्विदिशीय और रसायनानुवर्ती, एक दिशीय जलानुवर्ती और द्विदिशीय जलानुवर्ती। बताइए क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर। और लास्ट में आप ये भी बता के जाना कि 34 में से आपके कितने राइट हुए। जितने मान लो किसी के 30 हुए तो ऐसे लिख देना, कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन कमेंट करके जाना। किसी को 32 हुए तो ऐसे लिख के आपको कमेंट करके जाना है। आज की क्लास में कितने राइट होते हैं इससे पता लगा कि आप सभी कितना पढ़ रहे हो कितना नहीं पढ़ रहे, वो आपके ऊपर ही डिसाइड होता है। बताइए क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर। और साथ के साथ आप आंसर की आंसर की अपने नोटबुक में नोट करके चला करो ताकि आप सभी को दिक्कत ना आए। बाद में जब आप इस क्लासों को रिवीजन करो तो आपको क्लास ना देखनी पड़े और पीडीएफ के जरिए आप रिवीजन कर लो। क्लास नंबर डाल के ऊपर क्लास नंबर डाल लिया करो। जैसे कि आज का पेपर बायो का पेपर थर्ड है तो यहाँ पे पेपर थर्ड डाल के यहाँ नीचे आप 1 2 3 ऐसे लिख के इनमें जैसे ए हो गया, एक ऑप्शन से है, किसी का दो ऑप्शन से है, किसी का चार ऑप्शन से है, इस प्रकार आप ऑप्शन नंबर डाल के नोट कर लिया करो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट हो जाएगा। जो आपकी परागनली होती है वो एक दिशीय होती है। कैसे होती है? एक दिशीय होती है। ध्यान रखना दोस्तों, परागनली की वृद्धि कैसे होती है? एक दिशीय होती है और रसायन अनुवर्ती होती है। दो क्वेश्चन इसमें कलेक्ट कंसिडर हुए हैं। परागनली की वृद्धि कैसे होती है? एक तो रसायन अनुवर्ती होती है और एक दिशीय, एक ही दिशा में होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका 25 है, कब प्रथम बार ल्यूकेमिया के उपचार में जीन थेरेपी सफल उपयोग किया था? कौन से सन में, बताइए कौन से सन में जीन थेरेपी का सफल उपयोग किया गया था? किसके लिए? ल्यूकेमिया के, ल्यूकेमिया के उपचार में जीन थेरेपी का यूज किया गया था। तो ल्यूकेमिया क्या है? कैंसर का टाइप है, आप सभी को पता है, ब्लड कैंसर। तो इसमें आपको बताना है जीन थेरेपी का सफल उपयोग किया गया था, कब किया गया था? 2015 में, 2016 में, 2012 में या 2001 में? बताइए क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर। सभी स्टूडेंट्स जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बता दीजिए, कब किया गया था सफल उपयोग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका रहेगा वो क्या रहने वाला है? तो इसका राइट आंसर होगा मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट हो जाएगा 2015 में। 2015 में ल्यूकेमिया का उपचार के लिए प्रथम बार, ल्यूकेमिया के उपचार के लिए प्रथम बार जीन थेरेपी का सफल प्रयोग किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है, पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी की उपलब्धियां हैं। तो बताइए जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है उनके रिकॉम्बिनेंट डीएनए की, की जो प्रोसेस है, टेक्नोलॉजी है, उसकी क्या क्या उपलब्धियां, मतलब उससे क्या क्या प्रॉफिट है, उपलब्धियां आपको बताना। रीयूज डीएनए बोला जाता है इसको, या आपको रिकॉम्बिनेंट डीएनए भी से बोल सकते हैं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या क्या उपलब्धियां इसकी रहने वाली हैं। चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण की जीन क्लोनिंग, हीमोफीलिया की जीन क्लोनिंग और मानव जीनोम परियोजना। बताइए पुनः रिकॉम्बिनेंट डीएनए की टेक्नोलॉजी, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से संबंधित है, कौन कौन सी, कौन कौन से प्रॉफिट हुए हैं इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल फोर।
ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑल सभी, यानी कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीन की क्लोनिंग, हीमोफीलिया के जीन की क्लोनिंग और मानव जीन परियोजना, मानव जीनोम परियोजना, इस सभी के लिए किसका यूज किया जाता है? ये सभी किसके उपलब्धियां हैं? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की उपलब्धियां हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, मूंगफली के तेल में सर्वाधिक वसीय अम्ल होता है। तो बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर, मूंगफली के तेल में सर्वाधिक वसीय अम्ल कौन सा होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट बताइए RUHS NURSING ENTRANCE EXAM के लिए वेरी हेल्पफुल और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं पढ़ा चुका हूँ इस चीज़ को, आपने अगर क्लास ली होगी मेरी पहले वाली तो मैं पढ़ा चुका हूँ उसको। ओलिक अम्ल, लिनो लिनोलेनिक अम्ल और पॉमिटिक अम्ल। बताइए क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर जल्दी से बताइए। और साथ में मैं आपको अभी बताऊं कितना परसेंट होता है, अगर आपको पता हो तो आप बता देना जो मैक्सिमम पाया जाता है वो कितना परसेंट होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओलिक अम्ल जो होता है मूंगफली के मूंगफली के तेल में सर्वाधिक अवश्य अम्ल कौन सा होता है? ओलिक अम्ल होता है। कौन सा होता है? ओलिक अम्ल। ठीक है, चलिए, और कितना परसेंटेज होता है? छप्पन परसेंट होता है, यानी कि वसीय अम्ल जो होता है वसीय अम्ल में छप्पन परसेंट कौन सा पाया जाता है? वसीय अम्ल पाया जाता है मूंगफली के तेल में। कितना परसेंट? छप्पन परसेंट, फिफ्टी सिक्स परसेंट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है, गूगल का वानस्पतिक नाम है। बताइए, गूगल एक प्लांट है, उसका वानस्पतिक नाम बताना है। गूगल वो नहीं है जो गूगल आप सर्च करते हो, सर्च वाला सर्च इंजन नहीं है। गूगल का वानस्पतिक नाम बताना है, एक प्लांट है गूगल प्लांट, उसका वानस्पतिक नाम आपको बताना है। सेंटेला एसेटिका, टर्मिनेलिया अर्जुना, कोमिफोरा वाइटाई और ओसिमम सेक्टम। बताइए क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर क्या होने वाला है, शेयर कर दीजिए और एक बार इसका आंसर बता दीजिए। 28 अपने क्वेश्चंस हो चुके हैं, इसके बाद 6 क्वेश्चंस और बचे हुए, बस जल्दी ही खत्म हो जाएगी क्लास। फिर इसके बाद आपको दोबारा से अगर रिवाइज करना चाहो तो रिवाइज कर लेना। आंसर की के लिए मैं आपको प्रिपेयर करूंगा कि आप इसके आंसर के साथ के साथ बना के चलिए, ताकि आपको क्वेश्चंस बाद में ढूंढने ना पड़े। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number third, Commiphora whitei. Whitei जो होता है इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है गूगल। इसका नाम क्या है? गूगल। गूगल का वनस्पतिक नाम क्या है? कोमिफोरा वाइटाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, बायोडीजल का रासायनिक नाम, रासायनिक रूप है। बताइए बायोडीजल का रासायनिक रूप कौन सा है? बायोडीजल इज केमिकल फॉर्म, बताइए इसका, इसमें रूप भी लिख लेना आप। बायोडीजल का रासायनिक रूप कौन सा है बताइए जल्दी से। वसा अम्ल एथिल एस्टर, वसा अम्ल मेथिल एस्टर, वसा अम्ल मेथिल कीटोन, वसा अम्ल एथिल एल्डिहाइड। बताइए क्वेश्चन नंबर 29 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 29 का राइट आंसर जो आपका होने वाला है, बायोडीजल का जो केमिकल फॉर्म है वो कौन सी होती है? बायोडीजल की जो केमिकल फॉर्म होती होती फैटी एसिड मिथाइल एस्टर, यानी कि वसा अम्ल मेथिल एस्टर इसकी केमिकल फॉर्म होती है। आपको ये पता होना चाहिए इसकी केमिकल फॉर्म ये होती है। ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन से आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी, पेंटोज फास्फेट पथ कोशिका में किस स्थल पर संपन्न होता है? पेंटोज फास्फेट पथ कोशिका में किस स्थल पर संपन्न होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, पर प्रोक्सिसोम में, कोशिका द्रव्य में, केंद्रक में। जल्दी से क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर आपको बता देना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर क्या होने वाला है? तो पेंटोज फास्फेट पथ कोशिका में किस स्थल पर संपन्न होता है? तो ये आपका होता है ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि कोशिका द्रव्य में होता है। किसमें होता है? कोशिका द्रव्य, यानी कि प्रोक्सी कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म में ही कंप्लीट होता है। ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट। अगला question, question number thirty one, abscisic अम्ल का रासायनिक सूत्र है। तो एब्सिसिक अम्ल जो होता है उसका रासायनिक सूत्र आपको बताना है। ए बी ए से बोला जाता है, ए बी ए से बोला जाता है। इसका रासायनिक सूत्र यानी कि केमिकल फॉर्मूला जो हो वो आपको बताना है। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं है, और तो आप सभी को इस चीज़ का ध्यान रख लेना है। आपको मैं बता दूं, अगर फिजिक्स में आपको दिक्कत आती है तो घबराने वाली बात नहीं है, हमारी प्लेलिस्ट जाकर देख लेना। हमारी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा फिजिक्स की पूरी लगभग पचास से साठ क्लास, पचास के आसपास क्लास है, पचास प्लस क्लासें मैं अपलोड कर चुका हूँ। एक भी क्लास चालीस मिनट से ज़्यादा की नहीं है, तो आप सभी लोग चालीस से कम की है तो सभी लोग जिनको दिक्कत आ रही है फिजिक्स को क्लासों कर लो, हंड्रेड परसेंट आप थर्टी प्लस स्कोर कर सकते हो उन पचास क्लास से आप देखकर। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो आपका रहेगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका होने वाला है क्या चीज़ कि C fifteen C fifteen H twenty O four इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसका? Question number question number thirty one का इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल राइट आंसर इसका हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपका जो रहेगा उसका आंसर आपको बताना होगा। जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप बताइए क्या होने वाला है। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर आपको बताना है। तो बताइए हाइड्रोलेजेज एंजाइम है, तो बताइए हाइड्रोलेजेज एंजाइम क्या होता है, कौन कौन से एस्ट्रेज, कार्बोहाइड्रेट्स और न्यूक्लिएज। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जल्दी से आप बता दीजिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। जल्दी से आप इसका राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर आप बताइए। चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, तो इसका आंसर आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। और अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया और क्लास खत्म होने वाले दो क्वेश्चंस और बचे हो तो जल्दी से एक बार आप शेयर कर दीजिए ताकि आगे हम आगे बढ़ सके। ठीक है, और एक बार जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उन सभी फ्रेंड्स को हमारे इस यूट्यूब चैनल के बारे में ज़रूर डिस्कस करके बताइएगा कि हाँ हमारा यूट्यूब चैनल है जो आप सभी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही शानदार क्लासें लेकर आता है, जो आपको आज ही नहीं हमेशा आगे सफलता दिलाता रहेगा। ठीक है, आप घबराना नहीं, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर आप क्लास से लेते रहो। सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा, हंड्रेड वन परसेंट आपका सिलेक्शन होने वाला है, ये बात पे आप ध्यान रख लेना।
डरने वाली कोई भी बात आपके लिए नहीं होनी चाहिए, डर आपके पास नहीं होना चाहिए। जितना हो सके उतना ज़्यादा आपको शेयर करना है, तो शेयर करते रहिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बता दीजिए। पढ़ने आपको कोई भी अगर डाउट आता है तो आप हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए अगले इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर ऑल, यानी कि जो हाइड्रोलेजेज एंजाइम है वो कौन कौन से होता है, एस्टरेज एक हाइड्रोलेजेज एंजाइम है, कार्बोहाइड्रेट है और न्यूक्लियेज, सभी हाइड्रोलेजेज एंजाइम से। अगला क्वेश्चन सेकंड लास्ट क्वेश्चन जो आपका रहेगा, बिंदु स्राव के उदाहरण है। बिंदु स्राव किस किस में होता है, मतलब कौन कौन से प्लांट्स में बिंदु स्राव आपको देखने को मिलता है, तो इसके एग्जाम्पल होंगे कौन कौन से हैं, तो एक तो आलू में होता है क्या, हाँ आलू में होता है। अरबी यानी कि इंडियन टेरो वेजिटेबल इसमें भी होता है। ब्रायोफिलम, ब्रायोफिलम में भी बिंदु स्राव होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन से आपका आज का क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, प्रकाश संश्लेषण में विमुक्त ऑक्सीजन का स्रोत है, तो वाटर, सी ओ टू या उपरोक्त दोनों या नॉन। तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जो प्रकाश संश्लेषण होता है उसका विमुक्त स्रोत कौन, ऑक्सीजन, प्रकाश संश्लेषण में विमुक्त ऑक्सीजन का स्रोत कौन सा होता है, यानी कि जो ऑक्सीजन प्राप्त होती है उसका ऑक्सी स्रोत कौन सा होता है, तो होता है आपका जल भी होता है और कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल राइट हो जाएगा, उपरोक्त दोनों। ठीक है दोस्तों, तो आज की क्लास, सॉरी इसमें दोनों नहीं आएगा, ओनली जो विमुक्त, विमुक्त की पूछा है उसने, ओनली जो मुक्त होती है, मुक्त O2, यानी कि ओनली ओ, ओ वाली O2 की बात नहीं कर रहा, ओ विमुक्त की बात की जा रही है। तो विमुक्त कौन सा होता है, विमुक्त होता है आपका जल, कौन सा होता है, वाटर, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो लाइक करना और अपने सारे फ्रेंड्स में जरूर शेयर कर देना। जिसको ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर लेना। मिलेंगे अगली क्लास में, विनोद सर की क्लास होगी छः बजे, जरूर अटेंड करना सभी कैंडिडेट्स। और एक बार चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, टेलीग्राम चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को जोड़ना, उनको बताना। और हमारे पीडीएफ के लिए आप एक हज़ार व्यू होते आप हमसे मांग सकते हो, मांगे बिना ही हम उसको प्रोवाइड करवा देंगे आपको टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जाकर ज्वाइन हो जाना। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, टेक केयर।